जम्मू कश्मीर में हिजबूल के आतंकियों पर सुरक्षा बलों का कहे टूटा हुआ है मंगलवार को सुरक्षा बलों ने शिरी नगर के नवा कादल इलाके में दो हिजबूल आतंकियों को एनकाउंटर में हमेशा हमेशा के लिए मोत की नीन सुला दिया 18-19 माई की रात से ही CRPF के जवान और जम्मू कश्मीर पूलिस के कुछ जवान इन दोनों आतंकियों से लोहा ले रही थी घंटों तक चली इस मुठवेड में एक पूलिस कॉंस्टेबल शहीद हो गया जबकि एक अन्य पूलिस कर्मी और CRPF के एक जवान घायल हो गया गाव वादी नेता और तहरीक एहुर्यत के अध्यक्ष महमद अश्रफ सेहरी का वेजा है जुनात सेहरी हिजबुल का शिर्ज कमांडर था बताया जा रहा है कि यह दोनों शिरी नगर में एक घर की आर्ट लेकर छिपे हुए थी जिसकी जानकारी मिलने पर CRPF और जम्मू कश्मीर की पूलिस ने ओप्रेशन चलाया था 18-19 मई की सुभ है करीब दो बचे सुरक्षावलों ने आतंक्यों के खिलाफ यह ओप्रेशन शुरू किया और आतंक्यों की खोजबिन चालू की गई इस दोरान इलाके में मोबाइल और इंटरनेट सर्विस को भी बंद कर दिया गया था वही मारे गई दोनों आतंक्यों के शवों को पुलिस ने अपने कबजे में ले लिया है मुटबेड सल से हतियार और गोला बारूद भी बरामद हुआ है एंकाउंटर के दोरान आतंकी जिस दो मकान की आठ लेकर छिपे हुए थे उसे भी सेना ने धमाका कर उड़ा दिया है शिरिनगर से फिर्दोस कादरी की रिपोर्ट फरेंड जैसा कि आप जानते हैं पिशली रात से शिरिनगर शहर के डौन ताउन अलाका में के एक ओपरेशन चल रहा था शिरिनगर शहर काफी अर्से से जहां तक एक्टव मिल्टेंट एक्ट का है सुवाल उससे फ्रीथम अगर गर्नेड बगारा की इंसिडेंट शिरिनगर शहर में पिखले काफी देर से चलते रहे और अच्छी बात यह है कि जिते भी गर्नेड अटाइक के जहां पर हादसे हुए लगपक 99% केसिज वर्क आउट किये गए और उनको कोर्स के सामने रखा गया है जर रखा जा रहा है पिखली रात का जो जो अपरेशन है इसमें दो टैरिस्ट मारे गए है और दोनों की पहचान हमारे पास आवी एक तुश्रिनगर शहर से ही है जुनेद अश्रफ खान और दूसरा पुलवामा से है तारिक एमद शेख जुनेद अश्रफ खान जैसा कर जानते हैं खुरियत के जो चेर मैंने इस वकत महम्मद अश्रफ खान उनका बेटा है सबसे शोटा बेटा है जो दो साल पहले मिल्टन सी जोइन कर गया था तब से लेकर के इसके तीन चार जिलों के अंदर एक्टव होने की खबर थी ज्यादातर बढ़गाम पुलवामा शोपियां और शिरनगर के एरिया में इसका बीट रहता था और इसका दूसरा साथी सिर्फ मार्च के महिने में ही उसने हिजबल मजाइदीन को जोइन किया था जो इसके साथ राद के अंकाउंटर में मारा गया जुनेद अश्रफ सहराई का जब से एक्टिव है कम से कम आदा दरजन केसिज में जो क्रिमिनल केसिज हैं उसमें इसकी इनवल्मेंट थी ये वांटर था और काफी जगा पे सिवलियन लोगों को मार पटाई उनको थ्रेटनिंग करना फोर्सिस के उपर अटैक्स जैसे तराल के एरिया में श्रनगर के एरिया में उसमें इसकी सामूलियत थी इस वक्त जह हजबन मजाइद इनका डुरीजनल कमांडर था जो सेंट्रल किश्मीर के एरिया को भी देख रहा था और इसके साथ-साथ इसकी जो बीट है वो जैसे मैंने कहा वो पुलवामा और शोपिया की तरफ बीच में रहती थी हमारी कोशिश है कि शिर्नगर शेहर को पीसफुल रखा जाए मगर दुश्मन की कोशिश यहां पर रहती है कि शिनगर शेहर क्योंकि सेंटर है एक्टिवटी का और इसको किस ना किस तरीके से डिस्टर्ड किया जाए गर्नेट्स जो बहुत बार जहां पर हुए उनका लिंकेज भी जादातर हिज्बन बजायदिन के जो अक्टिविस्ट हैं और बाकी और अगनाईएशन के अक्टिविस्ट हैं उपलवामा से भी और नौत किश्मीर दोनों साइब से आकर के वंतिपूरा से आकर के जहां पर इस तरह की कारवाईया करते रहें और उन तमाम तर केसे की तप्तीश जैसे मैंने कहा कामजाबी से हुई जिसका नतीजा जे हुआ कि जितने भी मौडियूल तियार करते थे जे गरनेड फैंकने के शेर के अंदर वो तमाम तर मौडियूल जो है वो टाइम टू टाइम बस्त होते रहे और कम से कम एक दरजन लोग ऐसे हम लोगों ने उन केसे के अंदर गर्फतार किये जो गरनेड फैंकी एक्टिवटीज में शामल थे हम उमीद करते हैं कि जहां जो इन लोगों की तरफ से जो साज़शें बन रही थी शेर नगर शेहर में अटैक करने की कहीं किसी ना किसी जड़ा पर और हम लोग काफी अर्से से ट्रैक कर रहे थे और कल हमें जो खास इतला मिली इनकी मजूद की डाउंटोन में उसके मताबक हमने जे उपरेशन लाउंच किया था और उसमें पुलीस को और हमारी जो फोर्सेज रैसिया पी साथ में थी इनको इस उपरेशन में कापड़ा भी मिलिया ने दो ही थे शुरू से उसमें तीन का ख़द्शा इसलिए हुआ था कि एक गरमे से निकल के दूसरे गरमे शामल हो गया था जो बाद में लड़का दूसरा जो मारा गया तारेक तो उससे एक बार लगा था कि शएद दो ना होकर के तीन हैं एक गर की और नवल्मेंट मतलब देखे मेल्टन्ट का तो कोई फिक्स्ट एरिया नहीं है वो तो एक जगा से दूसरी जगा कहीं भी जा सकता है और भी लोग हैं जिनके बारे में इतला रहती है कभी कभी जो सिटी के आउटसकर्ट पे आगे पीशे आते हैं एक दो अपरेशन हम पहले भी ऐसे कर और जहां सिटी पुलीस और बाकी फोर्सिस मिल करके इस ताक में हमेशा रहती हैं कि अगर को बाहर से आ करके जहां मिल्टन्सी डिलेटन इंसिजटन कुछ करता है तो उनको यहां पर उसे प्रुएंट किया जा सके हैं जिसा बजिया पता पाया कि यह एक दिका मकसद क्या था स्कीमे आने था और दूसरा की जो फोर्सिस को उठाना पड़ा है तो प्रुएंट करते थे तो लगज़ जगा पे नौजवानों के साथ मीटिंग फिक्स करते थे किसी और नौजवान लड़के को वर्गला करके मिल नेड्स की करवाईयां शेर में जा बाकी को यह टैक्स यो फोर्सिस की उपर होते हैं उस तरह की करवाईयां प्लैन करना और ओजी डवल्यू अपना नेटवर्क है उसको शेर के अंदर बढ़ाना उसी तरह का मकसद दिन का हमेशा रहा है और पहले भी इस तरह की की दोनों को वेकूट किया गया था दोनों इस वक्त आउट डेंजर हैं जब अपरेशन वाइंड अप कर रहे थी तो उस वक्त गनेड़ फैंका गया दूसरे मिल्टन द्वारा उसमें दो हमारे सीर्पी के जवानों को स्प्लिंटर इंजरी है वो भी खत्रे से बाहर है सेंटल कश्मीर कुल मला करके जो इसकी तदाद है ले दे करके वो तेरह 14 के त्रीब बनती है जो इदर तो नहीं है ज्यादा तर मगर जब आते हैं तो हमें उनकी ख़बर लगती रहती है इसी को रिपोर्ट हमारे पास नहीं थी क्या होगी क्या होगी क्या हम समझें कि र्याद लाइक और आप जो इसे राइड़ी वीडर्शिप आपने रहता है कि कितनी तदाद अब है तो मगर यह डाइनमिक तदाद रहती है कभी कोई नया लड़का जोइन करता है हम नहीं चाहते नहीं बच्चा को जोइन कर इस रास्ते पे और थोड़ा बहुत फ्लक्चुएशन इसमें बनी रहती है मगर मैं इतना बता दू कि जो साल के शुरू में जितनी तदाद थी उससे काफी कम हो चुकी है अभी और अभी कोई दो सुचालीस के आजपास करके जो टोटल तदाद अभी बनती है जो सर्थ एरिया जहां पर इंटार्टर हुआ है इसमें हम लोग इसी बात का इत्याद कर रहे थे क्योंकि कुछ जादा आगवाका वाका हो जाए बाकी चीज़ें तो रोकना मुशकल हो जाता है इसलिए हमने अम्बूलन्स का इंतजाम बाकी चीज़ों का इंतजाम पूरा रखा रात को तीन चार गंटे इसी बात में लगे कि हम पहले घर के मेंबर्स को वेकुएट करें अच्छे से और उसी के दुरान रादर हम लोगों के अपने दोलों को इंजरी भी हुई जब घर से वेकुएट करने के लिए आगे बड़े तो आगे से फैर आया तो पहले हमारे दोज़वान उसी में इंजर हुए दरका भी को खास नुकसान नहीं हुआ है वह आगवा क्योंकि दनेड बगर चला रहे थे बाकी चीज़ें अंदर चल रही थी तो उसके चलते आग लगी मगर हमने आग पे काबू पा लिया था चलिए इसके बारे में फिर कभी जवाब देंगे और रखाएंगे कि दोड़ा में करीजिन की लगाई कोपरिशन हुआ और अभी क्या इस में ऐसा रखता है कि वहां में तब चिनाप रही और पाटी जिए सरी जैने दोड़ा इसको अदर की नंबर कम हुए हैं पिछले साल नो मिल्टंट ते उस एरिया की अंदर और इस साल अभी सिर्फ ती कि वहां में ठीजित मठीड ती तुछ सब्सक्राइल इस लागिन्ध वहां मुट्डू श्यां कर ताइसर है कि लाग्णा पाकस्तान हो इस जाल थायए इस सोचिल प्रपगंदा पाकस्तान इस वांट वहां मुट्छ थार। जिर्फन इन पोछे स्वाँ over such activities and we keep on graduating our responses for the requirements. अभी तक जो टारिस्ट मारे गए हैं इस साल के अंदर उनकी तदाद 73 हो चुकी है और जो टारिस्ट और उनके एसोसियेट पकड़े गए हैं उनकी तदाद को 95 के करीब है काफी बड़ी तदाद में कारवाई जो हो हुई है और इससे काफी के एरियाज में टारिस्ट जो वाइलेंस है उसका ग्राफ भी कम हुआ है थाइसे ही लेटेश को पाने के लिए बल इकन को खिलिक कर हमारी चैनल को लाइख शेर और सब्सक्राइब करें थाइसे हैं और सब्सक्राइब करेंद बड़ी बड़ी तने प्रफिक पर चैनल राजगराना थाइस जोटी गार्दन वोल्ड-क्रास